नमस्कार दोस्तों, हमारे आयुर्वेद चिकित्सा चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना दोस्तों, आज हम बांस वृक्ष के औषधि गुणों के बारे में जानते हैं। सर्वप्रथम इसके विभिन्न भाषाओं में नाम जान लेते हैं। संस्कृत में बांस, हिंदी में बांस, बांग्ला में बांस, मराठी में बेल, गुजराती में बांस और अंग्रेजी में bamboo केन ट्री कहते हैं। बांस वन जंगलों और पर्वतों की तलहटियों में उत्पन्न होते हैं। बांस में सफ़ेद रंग के फूल आते हैं। बांस से बंस लोचन निकलता है। फूलों में बांस में जौ निकलते हैं। उन जौ में से चावल निकलता है। उनको पकाकर खाने से बहुत स्वादिष्ट और पाचक बांस के गुण। बांस खट्टे कसैले शीतल सारक स्वादिष्ट छेदक भेदक हल्के तथा शीतल हैं तथा कफ रक्त विकार पित्त कुष्ठ रोग प्रमेह रोग मल मूत्र कक्षो अर्श और दाह को नष्ट करते हैं। बांस के अंकुर पचने में चर परे कसैले रुक्ष कड़वे सारक भारी स्वादु तथा शीतल हैं। तथा कफ पित्त विष प्रमेह रोग मूत्र कक्षो अर्श और वातांग रोगों को नष्ट करते हैं। चावल कसैले मधुर पुष्टिकारक बल वर्धक उष्ण सारक रुक्ष एवं कड़वे हैं तथा कफ पित्त विष प्रमेह रोग मूत्र कक्षो और मूत्र मूत्र रोगों को नष्ट करते हैं। बांस के औषधि फायदे।
सूखी खांसी में बंसलोचन के चूर्ण को शहद में मिलाकर सेवन करने से कफ निकल जाता है और सूखी खांसी से आराम मिलता है। रोकने में बांस के पत्तों तथा अंकुरों के तने का काढ़ा बनाकर 10 से 20 मिलीलीटर मात्रा में सेवन करने से अतिसार या दस्त, आंत क्रव्या, उल्टी में लाभ मिलता है। मधुमेह रोग में बंसिया से बने खाद्य पदार्थों का सेवन करने से मधुमेह को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। बुखार में बंसलोचन तथा गिलोय के सत्त को शहद में मिलाकर चाटने से जीर्ण ज्वरण तथा पुराना बुखार ठीक होता है। कम करने में बांस के अंकुरों को पीस कर लेप करने से घाव व सूजन ठीक होते हैं।